देखिए बिल्कुल किशोर, Govind Singh Dotasra पिछले दो दिनों से लगातार बातचीत नहीं कर रहे थे, लेकिन आज नतीजों का दिन और कांग्रेस उम्मीद लगाए बैठी है कि फिर सरकार बनाएगी। और जिस तरह से इन्होंने जबरदस्त चुनाव प्रचार किया था वो वायरल वीडियो हमें आज भी याद है। गोविंद जी, पहले तो नेटवर्क 18 से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्या उम्मीद है, काउंटिंग अब महज कुछ मिनटों के बाद शुरू होगी?
बिल्कुल, अभी काउंटिंग शुरू होने वाली है और राजस्थान के जागरूक मतदाताओं ने कांग्रेस की गुड गवर्नेंस, कांग्रेस की योजनाएं, राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा, खड़गे साहब जी का नेतृत्व, सत्ता और संगठन का समन्वय और जो कार्यकर्ताओं की मेहनत है उनके ऊपर आशीर्वाद दिया है और बहुत भारी अच्छे बहुमत के साथ में कांग्रेस की सरकार रिपीट।
आप लोगों ने कल भी बैठक की, आपको भी हमने देखा गहलोत जी के साथ। इसके अलावा आज बैक टू बैक बैठक है, भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब आ रहे, बैठकों का दौर होगा। तीन एग्जिट पोल में आपको दिखाया गया आगे, लेकिन बीजेपी को भी दिखाया गया। बीजेपी का दफ्तर सजा हुआ है, कांग्रेस में थोड़ा सन्नाटा है, तो ऐसा क्यों है?
नहीं नहीं, कांग्रेस में कोई सन्नाटा नहीं है। कांग्रेस पूरी उत्साहित है और कांग्रेस जीत रही है। बीजेपी तो माहौल बनाने में माहिर है, केवल माहौल बनाती है। बीजेपी के पास कोई आधार ही नहीं था कि यहाँ चुनाव प्रचार कोई था ही नहीं उनका। मोदी जी आ रहे थे और जिस तरीके की भाव भाषा में वो स्पीच दे रहे थे, ये लग रहा था कि ये बाजी हार चुके हैं। तो मैं समझता हूं कि राजस्थान के किसी नेता ने किसी तरीके से कोई ढंग से कंपेन नहीं किया, न पांच साल में उन्होंने प्रतिपक्ष की भूमिका निभाई। और राजस्थान में कांग्रेस की सरकार ने जिस प्रकार की दस गारंटियां पहले दी, सात फिर दी, खड़गे साहब आए, राहुल गांधी जी आए, प्रियंका जी आए और सब लोगों ने अच्छी कंपेनिंग की। मैं समझता हूं कि हाँ, आंकड़ा पूर्ण बहुमत, पूर्ण
आपने भी बहुत अच्छी कैंपेनिंग की। आंकड़ा क्या होगा, क्योंकि आप लोग लगातार बैठक करें, कांग्रेस को यह भी कहीं आशंका है कि निन्यानवे, नब्बे, पंचानवे, एक सौ पांच पे अटक जाए और कांग्रेस के अंदर की राजनीति भारी फिर पड़े।
नहीं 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 नहीं, कोई आ, शंका नहीं है। पूर्ण बहुमत के साथ में कांग्रेस की सरकार आज आ रही है और आप देख सकते हैं कि अभी थोड़ी देर में ही मतगणना शुरू होगी और मतगणना में परिणाम ऐसे आएंगे कि सब लोग ये कहेंगे कि वास्तव में जो अच्छा काम किया था उसके ऊपर जनता ने आशीर्वाद पुनः दिया।
रिवाज बदलेगा, मतलब
बिल्कुल रिवाज बदलेगा, राज नहीं बदलेगा।
राज नहीं बदलेगा, रिवाज बदलेगा।
जी
किशोर हमारे साथ एक्सक्लूसिव बातचीत करने के लिए थे, सुना आपने क्या कहा, उम्मीद पूरी है कांग्रेस के नेताओं को।
नीरज, लेकिन हाँ, और कोई पर कोई पार्टी, कोई पार्टी प्रदीप वो इतने पार उतने पार वहां नहीं बोल रही है, वो बस पूर्ण बहुमत बोल के बस चुप हो जाते हैं।
जी
देखिए, कांग्रेस भी मैक्स टू मैक्स क्या कह रही है कि टक्कर का मुकाबला होगा, क्योंकि इस बार कांग्रेस पार्टी को भी पता है कि पिछली बार जो स्विंग वोट था, गुज्जर कम्युनिटी का वोट, इस बार उसको नहीं मिल रहा है। अगर कांग्रेस पार्टी को पता हो रहा कि जीत रही होती तो सचिन पायलट और अशोक गहलोत दोनों साथ में एक स्टेज पे खड़े होते, वो हो नहीं पाया, ना वो साथ में एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पाए। ईस्टर्न राजस्थान पिछली बार किशोर जी कांग्रेस ने स्वीप किया था, इस बार वो स्थिति होती हुई नहीं दिख रही।
ईस्टर्न राजस्थान में इस बार वो कैनाल प्रोजेक्ट को लेकर थोड़ी सी उम्मीद बांध रही है कांग्रेस।
देखिए, वहां पे सब कुछ वोट सचिन पायलट के आधार पे, और वो वोट जो है स्विंग वोट है, गुज्जर और मीना वोट जो स्विंग वोट है, इस बार वहां पे कांग्रेस की तरफ जाता हुआ नहीं दिख रहा है।
गुज्जर के मामले पे जो प्रदीप जी अभी तथ्य रख रहे थे, ये बात सही है कि पिछले बार जो है कि हम लोगों ने देखा था क्लीन स्वीप हुआ।
दो ही मिनट रहते हैं बस खुलने में पहले पोस्टल बैलेट। हाँ, तो इस बार जरा सही से बता दो।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ गुज्जर के मामले पे मैं कह रहा हूँ, देखिए गुज्जर के मामले पे जो भी विधायक, चूंकि देखिए उन्नीस विधायक मानेसर गए थे, उसमें से पंद्रह विधायक, दो का तो निधन हो चुका है, पंद्रह विधायकों को टिकट मिला है। तो सचिन पायलट खेमे के जिन विधायकों को टिकट मिला है वहां पे गुज्जर विधायक कहीं भी इधर उधर नहीं जा रहे हैं, वो गुज्जर जो वोटर है वो कहीं नहीं जा रहे हैं। कुछ जगहों पे जहां पे उनसे असहमति वाले, जो मतभेद वाले विधायक हैं, उनके वोटर जरूर जो बीजेपी की तरफ जा रहे हैं। तो इसलिए ये नहीं
नहीं, लेकिन आज जनता भी तो देखती होगी ना, ये ये वहां ये, ये एक पार्टी के विधायक हैं, यहाँ पर पता चल रहा है कि एक ये सचिन पायलट का कैंडिडेट है, ये अशोक अशोक गहलोत का कैंडिडेट।
बिल्कुल बिल्कुल, ये देखिए जनता के बीच में मैसेज चला जाता है। आज के समय हम लोग ये नहीं कह सकते कि लोकतंत्र में ये लोगों को पता नहीं चलता है कि कौन अशोक गहलोत के कैंडिडेट हैं, कौन सचिन पायलट के हैं। तो कई जगह पे वहां पे अशोक
पर ऐसे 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 कैंडिडेट होते हैं कि पार्टी के बीच में ये मेरा कैंडिडेट, ये आपका कैंडिडेट, पार्टी क्या हुई फिर?
किशोर, ये इन्होंने अपने आप मान लिया जो आप हम कह रहे हैं कि दो धड़ों में बटी हुई है कांग्रेस, कि किसके कैंडिडेट कहां।
वो कहना दो धड़ों में बटी हुई फिर भी जीत जाएगी।
हाँ, यही तो बात है जबरदस्त कि कैसे जीत सकती है, अभी सामने आ रहा है।
नहीं, अत्रे साहब बताएंगे कैसे जीत सकती है।
देखिए, जीत इससे दिखाई दे रही है कि लड्डुओं के साथ साथ रिजॉर्ट का ऑर्डर किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से।
वो तो आपकी तरफ से भी किया जा रहा है, हमने सुना।
हमारी तरफ से नहीं किया जा रहा, हमारे जो विधायक, हमारे अपने रिजॉर्ट नहीं, हमारे विधायक इंटैक्ट हैं।
कोई रिजॉर्ट, अच्छा आपके तो अपने रिजॉर्ट है।
लेकिन आज देश की जनता के मन में बीते आठ नौ वर्षों में एक चीज का ख्याल आता है, चुनाव आ रहे हैं, विधायकों को अब बचाना पड़ेगा। उससे पहले कभी ऐसा नहीं होता था। किससे बचाना पड़ेगा ये सब लोग जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी विधायकों की चोरी करके, उनको डरा के, धमका करके खींच के ले जाएगी। तो ये ये जो नैरेटिव बन चुका है,
अनुज आत्रेय जी बताएं कि बेंगलोर में रिसोर्ट भी बुक हो गया है और हेलीकॉप्टर लगना शुरू हो गए हैं। जोधपुर, जयपुर और डीके शिव कुमार को जिम्मेवारी भी दे दिया।
नहीं तो ये किससे बचाना पड़ रहा है? देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से विधायकों की चोरी की, किससे छुपी है? मध्य प्रदेश में क्या हाल किया?
नहीं किशोर जी, ये बताइए कि विधायक क्या दूध पीता बच्चा है क्या कि जो उसको बचाया जा रहा है? उसको
मतगणना शुरू हो चुकी है, पोस्टल बैलेट की मतगणना शुरू हो चुकी है। आंकड़े बस जैसे ही आते हैं उस पर हम चले जाएंगे। तब तक आप बताइए, विधायक दूध पीछे बच्चे नहीं है।
नहीं है तो फिर ये किस तरीके का आरोप लगा? आज सबसे बड़ी बात है कि कम से कम ईवीएम जो है उस पर कोई दामन पे उसके दाग ना लगे, ये चीजें सबसे महत्वपूर्ण है। क्योंकि
चलिए, बीजेपी से राखी राठौड़ जी हमारे साथ जुड़ रही हैं। राखी जी, काउंटिंग पोस्टल बैलेट्स की बस शुरू हो रही है, आप अपना काउंट बता दीजिए, कितने राज्य जीत रही हैं?
देखिए, तीन राज्यों के अंदर हम लोग बड़ी कंफर्टेबली सरकार अपनी बनाएंगे और तेलंगाना में पिछली बार जो हमारा प्रदर्शन था उससे बेहतर प्रदर्शन आप लोगों को आज नजर आएगा। और जिस तरह से राजस्थान, मध्य, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अंदर हमने पूरे चुनाव प्रचार के दौरान जनता के बीच में जो बेसिक मुद्दे हैं, जो ग्राउंड लेवल के मुद्दे हैं, वो उठाने का काम किया है। मुझे पूरा विश्वास है कि आज जो है जनता का सपोर्ट जो है वो भारतीय जनता पार्टी को निश्चित तौर पर मिलेगा।
चलिए हम जयपुर बीजेपी दफ्तर चलते हैं, वहां भवानी भवानी वहां पर दिख रहे हैं। भवानी, आवाज मिल रही है मेरी?
किशोर, मैं आपको बीजेपी के कॉल सेंटर में लेकर चलता हूं। वहां तैयारी पूरी चल रही है। इस वक्त बीजेपी के अंदर अलग अलग लेवल पे अलग अलग तरीके की तैयारी है। बाहर स्क्रीन लग चुकी है, जश्न की तैयारियां हैं, एलईडी स्क्रीन लग रही है और अंदर जो ये इस वक्त बीजेपी दफ्तर के अंदर आए हैं हम कॉल सेंटर के अंदर, यहाँ देखिए कि ये ये किस तरीके की पूरी तैयारी है। यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ ये एक एक यहाँ पर बूथ वार सारी तैयारी हो रही है कि कहाँ से किस तरीके से पूरी तैयारी हो रही है।
तो रा, राखी जी, राखी जी यहाँ बात ये हो रही थी कि हर पार्टी कह रही है, मतलब बीजेपी और कांग्रेस ही है मुख्य तौर पे तीन राज्यों में, तो दोनों पार्टियां कह रही हैं कि हम तीनों राज्य जीत रहे हैं, आप भी कह रही हैं तीनों राज्य जीत रहे हैं।
आप देखिए कि यहाँ।
मिठाई का ऑर्डर कौन दे रहा है? आपने दिया तीनों राज्यों में?
बिल्कुल मिठाई खाएंगे, क्योंकि जब जीत होगी तो निश्चित तौर पे मिठाई तो होगी ही होगी। लेकिन इसलिए हम आश्वस्त हैं, जैसे राजस्थान की अभी आप चर्चा कर रहे थे, राजस्थान में मुख्यमंत्री कार्यकाल के बाद अशोक,
राजस्थान में पहला पहला आपको आपको इसलिए रोक रहा हूं कि पोस्टल बैलेट का पहला पहला रुझान भी आपके पक्ष में आया है बीजेपी के, अभी शुरुआती है, बिल्कुल शुरुआती। जी बोले राखी जी।
आप देखिएगा जैसे जैसे समय निकलेगा वैसे वैसे ये रुझान जो है वो एग्जैक्टली हमारी तरफ आने नजर आएंगे आपको। और राजस्थान की जैसे हम चर्चा कर रहे थे, राजस्थान में अशोक गहलोत जी पहली बार तो मुख्यमंत्री है नहीं, इस, इससे पहले भी वो दो बार मुख्यमंत्री राजस्थान में रहे और हर बार इनके कार्यकाल के बाद कांग्रेस पार्टी की क्या हालत हुई है, 2003 में 56 सीटों पे, 2013 के अंदर 21 सीटों पर आकर सिमटी। यानी इनकी जो योजनाएं घोषणाएं बहुत सारी हुई, लेकिन ग्राउंड लेवल पर इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ और उसका फर्क आप लोगों को आज जिस तरह से फिगर्स में नजर आएगा वो आप देखिएगा, क्योंकि काम।
जी।